जैसे कि हम सभी एक पुराने साल को छोड़ के एक नए साल में जाने वाले हैं, तो इस नए साल की Lex Koterie फैमिली की तरफ बहुत बहुत शुभकामनाएं। इस नए साल में लोगों के डिफरेंट डिफरेंट रेजोल्यूशन होंगे, लेकिन हमें पुराने साल को भी देखना बहुत ज़रूरी है। तो इस वीडियो के अंदर हम उन 5 डिसीजन के बारे में समझेंगे जो कि Hon'ble Supreme Court के द्वारा महिला के सशक्तिकरण के लिए लिया गया। वो 5 डिसीजन ऐसे थे जिससे कि हमने ये समझा जो उससे महिला को काफ़ी सपोर्ट किया गया है और महिला के सशक्तिकरण के लिए ये डिसीजन काफ़ी ज़रूरी भी था। सो हेलो दोस्तों, welcome to my channel Lex Koterie. मैं हूं आपका फ्रेंड एडवोकेट Kailash. आज के नए legal ज्ञान में जो सबसे पहला डिसीजन Hon'ble Supreme Court के द्वारा रहा वो था मैरिटल रेप के बारे में, वैवाहिक बलात्कार के बारे में। इसमें Hon'ble Supreme Court के द्वारा मैरिटल रेप को रेप की कैटेगरी में रखा गया, लेकिन यह निर्णय अभी एबॉर्शन के उद्देश्य से लिया गया था, क्योंकि अभी भी मैरिटल रेप के मामले court में पेंडिंग है। लेकिन इस डिसीजन के बाद काफी सारे लोगों की उम्मीद बढ़ गई है। इसके साथ ही जो दूसरा डिसीजन रहा Hon'ble Supreme Court के द्वारा वो था प्रेगनेंसी टर्मिनेशन को लेकर के, जिसमें कि मेडिकल ट्रीटमेंट और प्रेगनेंसी एक्ट के अकॉर्डिंग जो भी टाइमिंग दिया गया है एक एबॉर्शन करने का जो टाइम लिमिट है, जो आप कितने टाइम लिमिट के अंदर आप एबॉर्शन करा सकती हैं, क्या वो महिलाओं के अधिकार में है, तो उस टाइम लिमिट को बढ़ा करके 20 हफ्ते से 24 हफ्ते के लिए कर दिया गया, जिसके तहत कोई भी महिला अपने अधिकार के अकॉर्डिंग वो अपना 24 हफ्ते के अंदर अपना प्रेगनेंसी टर्मिनेट करा सकती है, अपना एबॉर्शन करा सकती है। और साथ ही इसमें एक और पॉइंट ऐड किया गया, जो कोई भी महिला हो, चाहे वो विवाहित हो या अविवाहित हो, या मैरिड हो या अनमैरिड हो, उन दोनों के लिए ये इक्वल राइट है जो वो अपना एबॉर्शन करा सकती है। इसी के साथ ही Hon'ble Supreme Court का जो थर्ड डिसीजन था वो था सरनेम के ऊपर, जो कोई भी महिला, कोई भी माँ अपने बच्चे का सरनेम चेंज करने का अधिकार रखती है। Hon'ble Supreme Court ने इसमें डिसीजन सुनाते हुए कहा जो एक माँ को अपने बच्चे का सरनेम चेंज करने का पूरा अधिकार है, क्योंकि वो एक प्राकृतिक अभिभावक है। साथ ही Hon'ble Supreme Court ने इस पे भी ध्यान दिया जो कोई भी महिला जब कि अपने पहले पति के मृत्यु के बाद दूसरी शादी करती हैं तो उस टाइम में भी उनका ये अधिकार है जो अपने बच्चे का सरनेम चेंज कर सकती हैं उस नए फैमिली के अकॉर्डिंग। इसके साथ ही जो हमारा चौथा डिसीजन था Hon'ble Supreme Court के द्वारा वो था टू फिंगर टेस्ट के बारे में, जो किसी भी रेप के मामले में जो टू फिंगर टेस्ट हुआ करता था, जिससे कि ये साबित किया जाए जो उस महिला के साथ रेप हुआ है या नहीं हुआ है। इस डिसीजन के बारे में मैंने एक प्रीवियस वीडियो भी बना रखा है, अगर उस वीडियो को पूरा देखना चाहते हैं तो मैं आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा, आप उसे जाकर के जरूर देखें। और यहाँ Hon'ble Supreme Court के द्वारा इस टू फिंगर टेस्ट को इनवैलिड किया गया और साथ ही यहाँ पे यह भी कहा गया जो अगर कोई पर्सन इस तरह की वारदात करते पकड़ा जाता है तो उस पर कानूनी कार्रवाई भी होगी। साथ ही जो फिफ्थ डिसीजन रहा Hon'ble Supreme Court के द्वारा वो था दहेज के मामले में, जो जब कभी भी किसी लड़की की शादी हो जाती है और लड़के वाले की तरफ से घर बनाने के लिए पैसे मांगे जाते हैं और ये फोर्स किया जाता है जो लड़की पैसे मांगे अपने घर बनाने के लिए, तो इसे भी दहेज के कैटेगरी में रखा गया। और साथ ही यहाँ पे यह भी कहा गया जो अगर ससुराल से कर्ज के तौर पे भी अगर पैसे लिया जाता है घर बनाने के लिए तो उसे भी दहेज के तौर पे ही माना जाएगा। तो ये थे 5 डिसीजन जो कि Hon'ble Supreme Court के द्वारा 2022 में लिया गया और इन पांचों डिसीजन में हमें यही देखने के लिए मिला तो ये डिसीजन महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए, महिलाओं के फेवर में लिया गया। इसमें आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो भी आप तक पहुंच पाए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।